आज हम चिकन फ्राई बनाएँगे। चिकन को अच्छे से साफ़ धो लिए और ऐसे पीस में कट कर लिए। चिकन में हड्डी नहीं रहना चाहिए। आधा टीस्पून अदरक का पेस्ट लेंगे। आधा टीस्पून लहसुन का पेस्ट। एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर। एक टीस्पून मिर्ची पाउडर। नमक स्वाद के हिसाब से। एक पूरा नींबू का रस है। दो से तीन टीस्पून तेल। इन सबको समेट के अच्छे से मिला लेंगे। सबको समेट के अच्छे से मिला लिए। पूरा बैटर एक दूसरे में अच्छे से लग जाना चाहिए। बीस मिनट के लिए रख देंगे। बीस मिनट हो गया है। तीन टीस्पून मैदा है। दो टीस्पून कॉर्नफ्लोर। अरारोट पाउडर भी बोलते हैं। इन सबको अच्छे से समेट के मिला लेंगे। सबको हमने मिला लिए। तेल गरम हो गया है। अब मीडियम कर लेंगे और एक एक करके पीस डालेंगे। पहले अच्छे से गरम कर लेना तेल, फिर मीडियम करके डालना। मीडियम में ही फ्राई करना। तीन से चार मिनट। तेज़ में करेंगे तो चिकन पकेगा नहीं, ऊपर ऊपर पक जाएगा। तीन से चार मिनट हो गया है। अब पलटा देंगे। सबको पलटा देंगे। फिर तीन से चार मिनट ऐसे ही तलेंगे। मीडियम आँच में करेंगे सब। हमारा चिकन फ्राई तैयार है। कैसा बना? लाइक।